बाइलिंगुअल Study में आपका स्वागत है। आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ 6 फरवरी को Science और कॉमर्स यानी आईएससी आईकॉम वाले का जो हिंदी अनिवार्य पेपर हुआ है उसका Answer key। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, एकदम 100 परसेंट करेक्ट आंसर बताया गया है। जो सेट मेरे पास है वो जे है, आपका कोई भी सेट हो आप अपने सेट को इस Answer key से मिला सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट किया जाए। हालांकि मैंने देखा है पहले बहुत सारे वीडियो में कि वीडियो तो बना दिया जाता है, कोई भी चैनल हो वीडियो बना देते हैं, लेकिन जो सही होना चाहिए तो नहीं होता, त्रुटियां बहुत ज़्यादा होती है उनके वीडियो में। तो ऐसा आपको इस वीडियो में देखने को नहीं मिलेगा। अगर इस तरह की कोई भी 99 परसेंट सही Answer key होगा, अगर एक आध परसेंट में कहीं मिस्टेक्स हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए पहला देखते हैं क्वेश्चन। कह रहा है आलस्य शब्द का विशेषण क्या है, एडजेक्टिव पूछ रहा है। तो आलस्य से आलसी बना, आलसी व्यक्ति बोलते हैं, तो व्यक्ति के पहले लगा, इसका मतलब विशेषण है। अधपका शब्द में उपसर्ग, उपसर्ग जो पहला लगा, पका शब्द में अध लगा दिया, अधपका हो गया। सपरिवार शब्द में वही पूछ रहा है उपसर्ग, तो सपरिवार, परिवार के साथ स लग गया, स का अर्थ होता है साथ। अंकुरित शब्द में प्रत्यय है, तो देखिए अंकुरित में प्रत्यय, प्रत्यय का अर्थ है बाद में लगता है जो, तो इत लगा हुआ, अंकुर में इत लगा, अंकुरित हो गया। महिमा शब्द में प्रत्यय है, तो महिमा में कौन सा होगा, ईमा, गरिमा, महिमा, इस समय ईमा प्रत्यय लगा होता है। तो छः नंबर में कहा आनंदमय शब्द कौन सा समास है, आनंद के लिए मैं, या आनंद है मैं, तो ये तो आपका हो जाएगा कर्ता का चिन्ह इसमें आनंद के लिए मैं, तो ये कर्ता का चिन्ह आ जाएगा तो समझ लीजिए वो तत्पुरुष समास है। तो ऑप्शन ये बिल्कुल सही है। नवरत्न शब्द कौन सा समास है, नौ है तो नौ माने नौ, वन टू नाइन, तो नौ क्या है आपका संख्या, तो जिसमें संख्या आ जाए पहला पद वो द्विगु समास हो जाता है। चंद्रमौली, चंद्र पर हो मौली जिसके अर्थात शिव, तो भगवान का नाम जैसे आ जाए वो बहुव्रीहि समास हो जाता है। अगला क्वेश्चन, आकाश पताल एक करना मुहावरे का अर्थ है, तो क्या होता है, कठिन परिश्रम करना। वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें, थोड़ा लेट हो सकता है, एक सौ क्वेश्चन है, सभी का मैं सही आंसर बताऊंगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मुट्ठी में करना मुहावरे का अर्थ है, हम किसी को मुट्ठी में कर देते हैं, इसका मतलब वश में कर लेना। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। पंचायती राज में क्या खो गया, तो पंच परमेश्वर जो है वो खो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंतोन चेखव की कहानी है, तो अंतोन चेखव की कहानी आपके जो बुक में दी गई है तो वो लास्ट में दिया हुआ तीन कहानी है, तो उसमें से अंतोन चेखव की क्या है? क्लर्क की मौत। इससे दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आगे भी है। एक लेख और एक पत्र में भगत सिंह किसको पत्र लिखता है? तो अपने मित्र सुखदेव के नाम लिखता है। तेरी कुड़माई हो गई किस कहानी से संबंध है? तो उसने कहा था में कहा जाता है। ज्ञानेंद्र पति किस प्रशासनिक पद पर थे? तो ज्ञानेंद्र पति कारा अधीक्षक थे। क्या थे? कारा अधीक्षक। एकदम सही आंसर है। कृष्ण शब्द का विलोम, कृष्ण माने होता है काला, उसी तरह शुक्ल माने क्या होता है? उजला, वाइट। स्तुति शब्द का विलोम है, तो स्तुति का विलोम क्या हो जाएगा? निंदा। तो चलिए, <clears throat> संध्या शब्द का विलोम होगा, संध्या माने शाम, प्रातः माने सुबह, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। दूषित, दूषित शब्द का विलोम होगा, तो दूषित का उल्टा हो जाएगा स्वच्छ। अगला करते हैं शेष शब्द का विलोम, मतलब उल्टा, तो शेष का अशेष, शेष नहीं है, ठीक है। यात्रा शब्द क्या है? आपकी यात्रा मंगलमय हो, बोलते हैं हम लोग, आपका यात्रा मंगलमय हो, तो आपका यात्रा देखते हैं इसको, तो सही क्या हो जाएगा? यात्रा स्त्रीलिंग, आपकी यात्रा मंगलमय हो हम लोग बोलते हैं, बच्चे का टिक लगा। चमक शब्द क्या है? तो चमक आपका पुल्लिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संधि कितने प्रकार का? तो संधि तीन प्रकार, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, आपने पढ़ा होगा। पुराण शब्द का विशेषण होगा, पुराण से क्या बन जाएगा? पौराणिक, पौराणिक कथा। भीड़ शब्द संज्ञा है, कैसा संज्ञा है? भीड़ समूहवाचक संज्ञा है। ग्राम शब्द विशेषण, ग्राम से क्या बना है? ग्रामीण व्यक्ति, व्यक्ति के पहले लग गया मतलब विशेषण है। कारक के कितने भेद हैं? बहुत इजी क्वेश्चन था, आठ भेद हैं। ये नया माल है, इस वाक्य में नया क्या है? देखिए माल से पहले लगा हुआ तो इसका मतलब विशेषण है, संज्ञा है माल। जिसने गुरु से दीक्षा ली हो को एक शब्द में क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं दीक्षित। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, गुरु से दीक्षा ली तो शिक्षा ली तो शिक्षित। शिव का उपासक कहलाता है तो शैव कहलाता है, क्या कहलाता है? शिव को मानने वाला शैव। लीडबेटर की नज़र में जे कृष्णमूर्ति क्या थे? तो विश्व शिक्षक थे। ऑप्शन सी बिल्कुल सही। उदय प्रकाश का जन्म कब हुआ? तो उदय प्रकाश का जन्म कब हुआ था? सही आंसर हो जाएगा आपका उन्नीस सौ बावन ईस्वी। क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ बावन ईस्वी, सॉरी।
तो सही आंसर क्या हो गया आपका? इसके लिए क्षमा चाहेंगे, उन्नीस सौ बावन। चलिए, तिरिच किस प्रकार की रचना है? तो तिरिच किस प्रकार की रचना? आधुनिक त्रासदी की रचना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोहन राकेश के बचपन का नाम क्या था? तो आपने पढ़ा होगा मदन मोहन गुगलानी। बहुत इजी ऑब्जेक्टिव था, अगर आर्ट्स के बनिस्बत देखा जाए, आर्ट्स के इससे देखा जाए तो दृष्टिकोण से कि आर्ट्स वाले का क्वेश्चन टफ होता है, हिंदी इंग्लिश सब लैंग्वेज जो होता है उनका टफ होता है, संस्कृत हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पैंतीस में क्या कह रहा है कि कवि रघुवीर सहाय के पिता का क्या नाम था? हरदेव सहाय। अगला प्रकृति वर्णन से संबंधित कविता है, तो ये ऊषा हो जाएगा प्रकृति वर्णन से संबंधित कविता, ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। छत्तीस के जगह सैंतीस देखते हैं, कवियों का कवि किस कवि को कहा जाता है? तो शमशेर बहादुर सिंह को कहा जाता है कवियों का कवि। ठीक है, तो ऑप्शन क्या हो गया आपका ए। अगला क्वेश्चन है, भूषण की कविता में कौन सा रस पाया जाता है? तो वीर रस पाया जाता है इनकी कविता में। अगला, जहाँ भय हो वहाँ मेधा नहीं हो सकती, किसमें कहा गया है? शिक्षा में कहा गया है। जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या था? तो जिद्दू कृष्णमूर्ति। अगला क्वेश्चन, आस्तीन का सांप होना मुहावरे का घर में छिपा शत्रु। अगला क्वेश्चन, हाथ का मैल होना मतलब तुच्छ होना, इसका अर्थ हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, माथा ठनकना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो माथा ठनकना का मतलब क्या होता है? कठिन होना, झटका लगना, चिंता होना, आशंका होना। ठीक है, भय, आशंका, ठीक है, माथा ठनकना, कठिन, झटका, चिंता होना। मेरे ख्याल से आशंका, इसमें आप कमेंट कीजिए, देखिए क्या है सही मीनिंग इसका, मैंने नहीं देखा। तूती बोलना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? धाक जमना, आवाज़ बिगड़ना, बदल जाना, तो धाक जमना हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उल्टी गंगा बहाना मुहावरे का अर्थ क्या है? विपरीत कार्य करना। अगला देखते हैं, रसोई घर शब्द कौन सा रसोई के लिए घर है ना, रसोई का घर या रसोई के लिए घर, तो ये क्या हो गया आपका? तत्पुरुष समास हो जाता है, क्योंकि कारक का चिन्ह। चंद्रशेखर शब्द कौन सा समास है? चंद्र हो जिसके शेखर सिर पे, अर्थात शिव, बहुब्रीहि समास, भगवान का नियम। वन मानुष, वन के मानुष, वन का मानुष, तो यह अब आपका हो जाएगा तत्पुरुष समास। त्रिफला शब्द कौन सा समास? जो त्रिफला है, तीन फला है, तो मतलब उसके पहले तीन आ रहा है तो द्विगु समास हो जाएगा। धीरे धीरे शब्द कौन सा समास है? तो धीरे धीरे देखिए दोनों सेम मीनिंग दे रहा है, तो अव्ययी भाव, जैसे रात दिन होता है वो आपका द्वंद्व समास होता है, लेकिन उसमें मीनिंग अलग देता है। अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ के लेखक कौन है? तो अर्धनारीश्वर किसका लिखा हुआ है? रामधारी सिंह दिनकर का। ऑप्शन जो है आपका सी बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी है, तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी आपका क्या है? उसने कहा था, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जे कृष्णमूर्ति निबंध के रचनाकार हैं, शिक्षा शीर्षक निबंध के रचनाकार जे कृष्णमूर्ति हो जाएंगे, ऑप्शन ए है इसका सही है। निम्न में से किस कहानी में गैंग्रीन का उल्लेख है? रोज, पहला इसका नाम भी था गैंग्रीन।
बाग में सिपाही की माँ के रचयिता कौन है? तो सिपाही की माँ के रचयिता कौन है? तो आपने पढ़ा ही होगा मोहन राकेश। बहुत इजी क्वेश्चन था, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा गया। ओ सदानीरा किस विद्या के अंतर्गत आता है? तो ओ सदानीरा क्या है आपका यहाँ पर निबंध हो जाएगा। अगला, जयप्रकाश नारायण रचित पाठ का नाम क्या था? तो जयप्रकाश नारायण ने लिखा, उसका नाम है संपूर्ण क्रांति। बालकृष्ण भट्ट किस युग के रचनाकार थे? पहले ही क्वेश्चन है भारतेंदु युग के। साइंस के बच्चे ने बहुत अच्छा मारा होगा, मुझे उम्मीद है मैंने पढ़ाया था जिनको, बहुत ईजी ऑब्जेक्टिव है उनके लिए। बरवे रामायण किन की रचना है? तो बरवे रामायण आपको किन की रचना है? तुलसीदास की रचना। ऑप्शन सी, ये सब क्वेश्चन सब प्रैक्टिस करवाया गया था। बीजक के रचयिता कौन है? बीजक कबीरदास की इसमें लिखी हुई बात है। रक्षक शब्द में प्रत्यय, देखिए अक लगा हुआ है इसमें, रक्षक में अक लगा हुआ है आपका जो है प्रत्यय बाद में लगता है। परलोक शब्द में उपसर्ग है, तो लोक में पर लग गया तो परलोक शब्द हो गया इसका। अज्ञान शब्द में उपसर्ग है, ज्ञान में अ लग गया तो अज्ञान हो गया। नकलची शब्द में प्रत्यय है, बाद में नकल में ची लग गया तो नकलची। ऑप्शन डी बहुत इजी क्वेश्चन था। यशोदा में कौन सा संधि विच्छेद होगा? यशः जुड़दा, यशोदा ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। संसार शब्द का संधि विच्छेद होगा सम जोड़ सार, जैसे संस्कृत का होता है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। पवन शब्द का संधि विच्छेद होगा, तो बहुत इजी क्वेश्चन था, पो जोड़ अन पवन, अगर पावन होता तो पौ जोड़ अन होता, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, किसी तरह का कोई डाउट नहीं है इसमें। उद्योग शब्द का क्या होगा संधि विच्छेद? उत जोड़ योग उद्योग। अगला क्वेश्चन है, कुहासा शब्द क्या है आपका? पुल्लिंग शब्द है कुहासा। घी शब्द भी आपका पुल्लिंग है, घी महंगा होता है, ये आपका <clears throat> एक्सेप्शन अपवाद में आता है। भक्तमाल किसकी रचना है? तो भक्तमाल किसकी रचना है? नाभादास की रचना है। किसकी रचना है? ऑप्शन ए नाभादास की। अगला, हिंदी कहानी के विकास में मील का पत्थर कौन सी कहानी माना जाता है? तो उसने कहा था को माना जाता है। अगला क्वेश्चन, जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है, तो जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य क्या नाम है? कामायनी। अगला क्वेश्चन, पुत्र वियोग शीर्षक कविता की कवित्री कौन है? तो पुत्र वियोग किसका लिखा हुआ? सुभद्रा कुमारी चौहान का। बहुत इजी क्वेश्चन था। मालती किस कहानी की पात्र है? तो रोज कहानी में मालती जो घंटा बजने का इंतजार करती है, दो बज गया, तीन बज गया, चार बज गया। ज्ञानेंद्र पति की कविता कौन है? तो ज्ञानेंद्र पति की कविता कौन है आपका? गांव का घर। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं, हिंदी साहित्य का सूर्य किसे कहा जाता है? तो हिंद सा, हिंदी साहित्य का सूर्य सूरदास को कहा जाता है। अगला, नाभादास का काव्य रचना क्षेत्र था, तो वृंदावन में इन्होंने लिखा था। सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ चार ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुक्तिबोध का जन्म स्थल कहाँ है? तो मुक्तिबोध का जन्मस्थल श्योपुर मध्य प्रदेश, तो ऑप्शन बी बी हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूरदास किस भाषा के कवि थे? तो सूरदास मुख्यतः ब्रज भाषा के कवि थे। दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र नामक आलोचना किसने लिखी थी? ओम प्रकाश वाल्मीकि ने।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं तिरासी में, ओ सदानीरा शीर्षक निबंध में वर्णित मन कैसे ताल है? तो मन जो है वो विशाल ताल है और गहरे ताल है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। किसकी विजय हुई, सेना की कि नागरिकों की? पंक्ति किस पाठ से ली गई है? तो हार जीत कविता से ली गई है। अशोक वाजपेयी का मूल निवास स्थान कहाँ था? तो अशोक वाजपेयी का मूल निवास स्थान सागर मध्य प्रदेश था। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। क्लर्क की मौत शीर्षक कहानी में क्लर्क का क्या नाम था? इवान टमीत्रिच चेख चेखकोव, अलग तरह का नाम है। ईमानदार शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? बेईमान, ईमानदार का बेईमान। आवरण शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? अनावरण। ठीक है, अगला क्वेश्चन, तो ऊंच शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? नीच, हंड्रेड परसेंट सही है। कठोर शब्द का कोमल, बहुत ही इजी पर, विलोम शब्द पूछ कह सकते हैं इसको। गोद में सोने वाला क्या कहलाता है? तो अंकशाही। अगर गोद में सोने वाली होती है तो अंकशाया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी क्या कहलाता है? अंतेवासी या विद्यार्थी कहलाता, अंतेवासी एकदम सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, जिसका खंडन न किया जा सके क्या कहेंगे उसको? अखंडनीय। अगला क्वेश्चन देखते हैं चौरानवे, जिसका जन्म पहले हुआ तो उसको क्या कहते हैं? अग्रज। जिसका बाद में हुआ उसको अनुज कहते हैं। जिसके बिना काम न चले उसके लिए क्या एक शब्द क्या होगा? मतलब अनेक अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, तो उसका क्या कहते हैं उसको? अपरिहार्य कहते हैं। क्या कहते हैं? अपरिहार्य। अगला, जो खाने योग्य हो उसे क्या कहते हैं? खाद्य, जैसे खाद्य फसल भी बनता है बोला जाता है। अनल शब्द का पर्यायवाची, अनल पर्यायवाची मतलब सेम सिनोनिमस, तो अनल मीन्स आग होता है, तो अनल का पर्यायवाची आग। आयुष्मान शब्द का पर्यायवाची होगा तो आयुष्मान शब्द का पर्यायवाची होता है चिरंजीव। झंझट शब्द का पर्यायवाची होगा तो बवाल, झंझट बवाल हो गया, झंझट हो गया। अगला क्वेश्चन, डरावना शब्द का पर्यायवाची होगा तो डरावना का क्या हो जाता है? भयानक। तो इस तरह से सौ के सौ ऑब्जेक्टिव थे, एकदम हंड्रेड परसेंट सही ऑब्जेक्टिव था। कहीं पर आपको कोई मिस्टेक्स लगता है तो कमेंट जरूर कीजिए। चलिए आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें।